हलो दोस्तों हम आज डादरीश में आये हैं विराज इलेक्ट्रोनिक्स और हाडवेर के ओनर से बाक्षीत करने के लिए जिससे हम जानेंगे कैसे ये बिजनस स्टार्ट किया जा सकता है और कितना इस बिजनस में पैसा मिलता है तो शुरू करते हैं राजिश भाई आपको कितना वक्त हुआ इस फील्ड में आके ये इलेट्रिक में आके हमेवकम से हम अठा साल होगे सबसे पहले मैं स्टार्ट किया मैं चेंबूर में जगाबी जॉब करता था इलेट्रिक के शॉप में वहापे मैं 3-4 साल जॉब किया है बड़ा ही करता था जॉब करता था जॉब करने के बाद वहासे में एक दिल्ली की स्विच की कमपनी में लगा इनका थीन साल काम किया शेल्शमेंशिप की बिल्डरों से मिला अर्किटेक्स से मिला बरबर तो आप डिस्टिप्यूटर थे अप्पनी के ऑफिश्यल डिस्ट है इसमें में मार्किट इंडिया की में मार्केट में काम या बात में जाकर अपने our общ to स्टेशन के साथ लेक्टिक हैं इसमें कॉन से प्रोडक्स आते हैं मोश्ट अब सब प्रोडक्स आ जाते हैं अगर टर्क सॉप खोड़ रहे कोई तो श्विचे रखना जरूरी तो यह दो चीज से उनका दुकान स्टाइब यह शौप शुरू करने के लिए कौन से लाइसेंस लगते हैं यह जैसा भी मॉंबे है मॉंबे में आपको बहुत सारे लाइसेंस लगते हैं मॉंबे के बाहर जाते हैं आपको लाइसेंस कम लगते हैं जैसे बॉंबे महानगर पाली का है महानगर पाली के जिसे आपको उजद मुंबई के वार मोश्टोप ज्यादा करके जा जा महानगरपाली का है उनके रूल्स जो इसाब से रहेंगी उसाब सब को लैसेंस लेने बड़े कोई भी फिल्ड हो अज इलेट्रिक हो हाड़वेर हो कोई भी आइटम हो अपड़े का धंदा हो कोई भी धंद सब में हुई है ठीक है आगे बढ़ते हैं यह लाइसेंस लेने में कितना खर्चा लगता है और कितना वक्त लगता है अन्दाथ से यह लेने में अगर आपका सब क्लियर है जैसे जेसे नंबर है बैंक अकाउंट से तो आप अप्लिकेशन ऑनलाइन करते हो तो आजकल तो दूरान पंदा द हो जाएगा सब तो यह शॉरू करने के लिए कितना काउंटर एक्सपीरियेंस या फिर कौन सा एड्यूकेशनल डिग्री इंपोर्टेंट है जैसे ज्यादा करें इलेट्रिक लाइन में कैसा होता है कि पिता जी ने शॉप बनाया है लड़का के ओंबी बैढ जाते है करें कोई बड़े a पर जांट बेंश बर ओर बाद में आपनो जा इक शॉप बनाते कम से कम अपको साल लगते किसays को हार में थे ला फिर्टिमा लंगते किसको चाहर साल भी लगते तीन साल से यह दोनों से चलता है माँ ज्यादा कमनी से के आपको कुछ आप गादार खेंग सकते हो और आपको डिसकौड भी च्टिछ PS से उनके दिरूब भी लमाल देना पड़ता है अगर आपने नया शौप खोला है तो क्या आपको क्रेडिट मिलेगा शुरुवात में क्रेडिट जितना नहीं मिले उतना अच्छा ही है क्रेडिट एक पर अपने को मिला तो हम लोग भी आगे क्रेडिट पास करते हैं तो उसमे बरहु तो नया शौप शुरु करने में कितनी जगा लगती है अभी नया शौप में आप अपन्तरा से बीस फूट चाहिए जो काउंटर है काउंटर से अंदर जितना एक तेना रेक्टैंगल होगा जितना अंदर गुस्ता है लो दुकान बेटर शूट अच्टेब दिस्पले बड़ा कर सकते तो इसमें नहीं नहीं डिस्पले उसको लंबा चाहिए हाइट रहा तो अब अगर पाइप पैप में जादा जाने तो 10-15 फीट का पाइप उसके लिए आपको लंबाई चाहिए तो क्या इसमें गोदाम रखना जरूरी है? यह इंद बढ़ा काम करना है और ज्यादा स्टॉक रखना अभी माल का अवेलेबल अपको तुरंत नहीं नहीं देटो डेटूदेगं त्टाइट कमने से माल कभी लेट आर जली आ रहा है तो श्टॉक रखनायक लोग बहुत लोग लोग लिया माल रखते हैं और आपका दुकन बढ़ा है उसमें मालिया बन गया तापको गोड़ा अभी ज़रोद नहीं है अच्छे यह बिजनस में शॉप का क्या टाइमिंग्स होना चाहिए यह शॉप मोस्ट आपका सुबह आठ से लेके रात को नौ बज़ता यह रात को आठ से रात को आठ से रात को लोग जो इलेटरिशन है कारी गर्स जिसको बोलते हम लोग ए फिल्ड में उन लोग सुबह आके मट्रियल लेके जाते हैं दिन बन काम करते हैं उनको अपन मट्रियल ही लेट देंगे तो बारा बजे काम स्टार्ट करेंगे तो आजा दिन का मजूरी तो उनका इसा ही चला तो कुछ मतलब नहीं है तो सुबह आठ बजे आना ही है तो ही तुम्हारा दुकान चलेगा वाना यह लाइन में गुसो ही लोग तो कौनसे टाइप का फॉर्णीचर बनाना चाहिए कम से कम खर्चे में और उस इंवेश्मेंट का कितना बजेट होगा बनीचर में जिस है कि लोगन के डारेक आप रहते हैं लोगन के रह कर दिया उसके अंदर भी सम्माल रह जाते हैं और प्रॉब्लम नहीं फिर इसको आपक्या स्पाइस है अब अच्छा इसको डिस्पले करें सॉक्स बनाओ तो भी आप बना सकते हैं इसा कुछ प्रॉब्लम निया ज़्शमें भ ठीर मैन जाता है शे मेना जबता दुकान पर्छेट तो ये फील में बड़े कौन होते हैं यह फिल्म में बड़े कश्चमार आर्किटेक्स हैं इंटिर डिजाइनर से बिल्डर से कॉंट्रेक्टर से इलेट्रिशन से प्लंबर से पेंटर से यह सब यह ते बड़ जो लोकल दुकान खूल रहा है उसके लिए सबसे सबसे जाला जिससे उससे मेजरिटी अफ़े इंकम कहां से निकलेगा नहीं रिटेल कस्टमर से रिटेल कस्टमर से एप ज्यादा इंकम लेसके हैं तो जो वॉकिन कस्टमर होते जो एक चीज लेती है उसमें आपका प्रॉफिट मार्जिन जादा और जो रेगुलर है तो वह तो क्या वो बड़े कस्टमर्स को क्रेडिट देते हो कोई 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 कुई कस्टमर्स अपने खास रहते हैं इन से रिलेशन है जूना संबंध तो थोड़ा बड़ क्रेडिट हो चाते हैं देटेटे नहीं अभी अम लोग अभी बंद कर दिया मोस्ट टोटल 80% क्रेडिट कर दी है तो अभी 10% कोई रहेंगे बस थोड़ बुराने है पहचान के आपको भरोसा है वो ऐसे लोग बस बाकी कुछ नहीं बढ़ा तो क्रेडिट लाइन बंद हो चुकी इसमें अगर आपको लगता है कि पुराने जमाने में चलता था अभी यह लाइन में प्रेडिक 80%-90% बंद हो गई है तो क्या इलेक्टरिशन या कॉंट्राइक्टर जो होलसेल कस्टमर है आपके वो कमिशन लेते हैं और क्या उससे आपका नुक्सान होता है उसमें ज्यादा कर देखो इलेक्टरिशन को अच्छा सामने लेबर चार्ज मिल रहा है तो उन लोग कमिशन नहीं कितना कमिशन नहीं है इसमें जो दुकान वाले दुकान दार को कमिशन से कोई फरक नहीं पड़ता है उसे खाली बिल में 10-20 लिखके देना उसे कुछ फरक नहीं पड़ेगा इलेक्टिक शॉप में कितना प्रॉफिट मिलता है बहुता है जैसे अलग-णलग प्रोड़क्स है तो उसमें क्या प्रॉफिट मार्जिन ज्यादा थी में जब दिन बद प्रॉफिट मार्जिन कम होते जा रही है तो यह ज़्या ज़्यादा 10 से 15 टके 20 में सको पर नहीं जा रहे Glory disc चाहिए अधे में आपका कम्यों का मार्जी लेवल भी कम होते जा रहे हैं अधमी फटापट बोट कर रहा है एक का दो दुकान बना रहा था मार अभी बहुत मुश्किल हो रहा है तो अभी इसमें 10-15% तक ही कमिशन है जादा से जादा कोई कंपनी है तो 20% कमिशन दे रही है तो अगर किसी ने नया शॉप शुरू किया तो उसकी मार्केटिंग किस प्रकार कर सकते है नया शॉप अभी किसी ने स्टार्ट किया तो जैसे स्विचिस कंपनी भी अपने तरफ से जादा जादा एड़रडाइसमेंट कर रही है का इले लोकल एरिया के इले टिशन का मीट करती है उनको गिफ पाटी है स्केम्स दे रही है तो जिससे उन लोग आके सामने से माल लेकी जाते तो सब्सक्राइब तो प्रूम वाले कि आप जैसे जो मल्टी ब्रैंड वाले है जैसे आपके दुकान में बहुत सारे कंपनी का माल है तो क्या आपके लिए भी वह उतनी ही एल्प करेगी जादा करेंगे कोई फुल सीजन या फिर कोई और सीजन है इस सीजनलीटी है इस इंड पीखते बहुए फिर थंडी में आपका हीटर है घीजर है यह सब बिखते जादा बाद में ताहीवार आते हैं तेवार हमें लाइटिंग भीकते अच्छा यसा कुछ निया और मेंटरेंस तो आना ही सब चीजों में चलता ही रहते हैं अगर माल बिका नहीं तो क्या इसमें मा पड़े ले और हां बिकने के बाद कुछ खरब भी आया मट्रियल तो कमपनी का रिप्लेस्मेंट पॉलिसी रहते हैं कमनी का रिप्लेस कर सकते हैं कर सकते हैं इसमें घर पे जाके रिपेर करते हैं हम लोग कंपलेंट डाल देते हैं इसमें अभी मोस्ट अब ज्यादा करें कमनियों का सब ऐसा ही हो गया है कि आप कस्टमर को कस्टमर कर नंबर दे दो कमनी का आदमी बंदा जाके उता रिपेरिंग करके आ जाएगा पहले कैसा था स्विचिस आते थे यहां पर हमको बदली कर आपका कोई टेंशन नंबर दे और कोई कंपनी वाले आज उनको इमर्जन से समझों घीजर का बटन गया है तो कमनी वाले दो दिन के बाद आएंगे अब दो दिन तक और लटक ने राएगा तो दोस्तों ऐसी कंपनी का माल रखो जो आपको काउंटर पे रिप्लीश्मेंट का ओफर दे तो क्या आपके कस्टमर भी आपके पास ठीके रहेंगे और आपके कस्टमर भी आपकी कस्टमर सर्विस को वैल्यू करेंगे अगर किसी दुकान का रेंट 20,000 रुपे हो और उनके पास एक हेल्पर काम पे है तो उस दुकान को प्रॉफिट मे आने के लिए कितने रुपी की सेल होनी जरूरी है दिन में या फिर मन्त डेली क्या सेल हो नी चली जए लिए 20,000 रुपे ईसको रेंट है 10,000 पगा रहे 30,000 नीं हो गय विदैट गहीं नेट प्रॉफिट नेट प्रॉफित करवाने के लिए आपको कितने हजार का सेल होना चीह है दस दस से 12 अजर का सेल उना चीह इन्ष सिर्फ इलेक्ट्रिक लाइन में जएग थोड़ा सेल कम रहा दो चलते है तो मारजिन का वर हो जाता है इसे एक हैं आपके पास आते रहीं है कि से पास फूंके लिए ही है कि उनके साथ अच्छा रिलेशन मनाओ, टाम-टू-टाम मट्रियल दो उनको, उनके साथ बील में आप क्लियर रो, इसाब कीदब में, उनका जो कमिशन मांग रहे तो कमिशन आप टाम-टू-टाम दे दो, और उनको अच्छा सर्विस दो, बस यही में हैं उनका दो, तो यह आपको थोड़ा बहुत उनके लिए करना पड़ेगा, क्योंकि वह आपके रेगुलर कस्टेमर है, उनको आप एक बार ना बोलोगे, तो दुस्रे के बास जाएगा वापिस आपके बास निएगा, तो उसको पकड़ के रखने के लिए आपको ओवर और जाना जरूरी काट से एलेक्रिक शॉप वालों को कोई फरक पड़ा है, अभी तक तो फिलाल 2020 में इतना नहीं पड़ा है, और आगे जाके इसा लग रहा है कि उसकी फिल्ड में थोड़ा बहुत फरक आ सकता है, और यह जिसे साथ एलेडी से एमेजोन पर आ गई है, इसाथ से बहुत चाहिए मैनुफेक्टरर रहे है, और खुदी आना चाहते है, बससे लेडी आगे है, फैन वाले आ गे हैं फिर लाइटिंग वाले आ गे हैं अबिशीचिस वाले आ गे हैं तो उसके साथ से उतना काउंटर पर उनको फरक पड़ रहा है, क्योंकि उदर अमेजन में रेड अ उप्टान चुरू कर रहे हो तो ऐसी कम52 nine लान लाद जिसे जस्टे जो अमेजोन पर मिलता है तो जो क्या होगा कोई बंनद खर जाएगा और चेक कर रहे कि ब्लस आगया कि ऑनलाइन वाले सर्विस नहीं दे पाएंगे आज दो साल का जिनका खराब वह बन्दा तभी उसका रिफंड चला जाएंगा पीरेड है तीस दिन और इलेटरिक लाइन में आगया के रिफ्लेस आना ही आना है तो उसमें वह मार खाएंगे राजिश भाई हम आपने आपका किमती वक्त दिया हमारे इस वीडियो में इंफोर्मेशन शेयर करने के लिए इसे लिए तेह दिल से शुक्रिया दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई है या आपको ये वीडियो में कोई अच्छी इंफोर्मेशन मिली है तो प्लीज इस वीडियो को वा